फ्रांस की हिंसा की आग अब बेल्जियम तक भी पहुंच गई है। राजधानी ब्रसेल्स में हिंसा फैलाने के आरोप में 100 लोगों को गिरफ्तार किया गया है।
कहानी नाहेल की। फ्रांस में अब भी दंगे जारी हैं। सत्रह साल के लड़के नाहेल को गोली मारे जाने के बाद से ही पूरे फ्रांस में हिंसा देखने को मिल रही है। फ्रांस की राजधानी पेरिस समेत कई अहम शहरों में बवाल मचा हुआ है। कहीं आगजनी की जा रही है तो कहीं शोरूम्स और दुकानों को लूटा जा रहा है। हिंसा रोकने के लिए फ्रांस सरकार ने पैंतालीस हजार पुलिस अधिकारियों की तैनाती की है। जिस हिंसा की चर्चा दुनिया भर में हो रही है, उसकी जड़ में है नाहेल नाम का युवक। अल्जीरियाई मूल के इस युवक की हत्या को रंग भेदी मानसिकता का नतीजा समझा जा रहा है। नाहेल नाम का ये युवक डिलीवरी बॉय का काम करता था। उसके वाहन को ट्रैफिक चेकिंग के दौरान रुकने को कहा गया। इस पर नाहेल नहीं रुका और अपनी कार को आगे बढ़ा दी। पुलिस को नाहेल संदिग्ध लगा, जिसके बाद पुलिस ने नाहेल को गोली मार दी। इस घटना में नाहेल की मौत हो गई थी। कहानी नाहेल की। नाहेल अपने माता-पिता की इकलौती संतान, डिलीवरी बॉय का काम करता था नाहेल। रग्बी लीग भी खेल चुका था नाहेल। इलेक्ट्रीशियन बनने की ख्वाहिश थी उसकी। घर के करीब ही एक कॉलेज में उसका एडमिशन कराया गया था। नाहेल अल्जीरियाई मूल का फ्रांसीसी नागरिक था। अपनी मां के साथ रहने वाले नाहेल की कॉलेज में अटेंडेंस खराब थी, लेकिन उस पर किसी प्रकार के आपराधिक मामले दर्ज नहीं थे। नाहेल ने अपने पिछले तीन साल Pirates of Nanterre rugby club के लिए खेला। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक नाहेल अपने इलाके के बच्चों को स्पोर्ट्स के प्रति मोटिवेट करने का काम करता था। नाहेल को लोग उसके फिट रहने और स्पोर्ट्स के प्रति जज्बे के लिए भी जानते हैं। नाहेल की मां ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वो अपने बेटे की हत्या के लिए सभी पुलिसकर्मियों को दोषी नहीं मानती है। वो केवल उस व्यक्ति को दोषी मानती है जिसने नाहेल की जान ली। नाहेल की मां मानिया ने बताया, कि मेरे कई दोस्त पुलिस अधिकारी हैं, वे पूरे दिल से इस घटनाक्रम में मेरे साथ हैं। पुलिस का इस मामले पर कहना है कि नाहेल के पास वाहन चलाने का लाइसेंस नहीं था। साथ ही जब उसे रुकने को कहा गया तो उसने पुलिसकर्मियों पर गाड़ी चढ़ाने का प्रयास किया। इस घटना में गोली लगने के बाद नाहेल की मौत हो गई, जिसके बाद से पूरा फ्रांस दंगे की आग में जल रहा है।
WEEKEND SPECIAL में वक्त है एक ब्रेक का, हम फौरन हाजिर होते हैं, आप बने रहिए हमारे साथ।